हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Quick Knowledge में। कंप्लीट झारखंड जीके सीरीज में आज हम आठवां video आपके लिए लेकर आए हैं, जिसमें हम संथाल विद्रोह के बारे में पढ़ेंगे। इस विद्रोह से एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं, इसलिए video को अंत तक जरूर देखें। हमारे चैनल में एंशिएंट हिस्ट्री का भी एक video सीरीज शुरू हुआ है। अगर अभी तक आप यह video नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज का क्लास संथाल विद्रोह शुरू करते हैं। संथाल विद्रोह 1855-56 में हुआ था। इस विद्रोह का नेतृत्व चार मुर्मू बंधुओं सिद्धू मुर्मू, कान्हू मुर्मू, चांद मुर्मू और भैरव मुर्मू ने किया था। ये चारों भाई थे। इनकी दो बहनें भी थीं, फूलो और झानो। ये भी इस विद्रोह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। लेकिन इन सभी भाई बहनों में सबसे प्रसिद्ध सिद्धू और कान्हू ही हुए। इन छह भाई बहनों के पिता चुन्नू मांझी भोगनाडीह गांव के निवासी थे। भोगनाडीह संथाल परगना के साहेबगंज जिले में पड़ता है, जैसा कि आप मैप में देख सकते हैं। ये संथाल परगना का क्षेत्र है और यहाँ पर है साहेबगंज जिला। संथाली विद्रोह करते समय हूल हूल चिल्लाते थे, इसलिए इस विद्रोह को संथाल हूल भी कहा जाता है, जहाँ हूल का मतलब विद्रोह होता है। तो चलिए अब संथाल विद्रोह होने के कारण को देखते हैं। संथाल विद्रोह के कारण की बात करें तो अन्य जनजातीय विद्रोह की तरह जमींदारों और महाजनों का शोषण ही इस विद्रोह के शुरुआती कारण थे। इस कारण को थोड़ा विस्तार से समझते हैं। संथाल लोग जो थे हजारीबाग और मानभूम से राजमहल पहाड़ियों के इलाके में आकर बस गए थे और धीरे धीरे दामिने कोह का क्षेत्र संथाल बाहुल क्षेत्र बन गया था। दामिने कोह का मतलब होता है पर्वत का दामन, यानी कि आंचल, अर्थात पहाड़ों की नीचे की भूमि। तो दामिने कोह संथाल परगना का एक महत्वपूर्ण भाग है, जिसमें राजमहल, गोड्डा, पाकुड़, दुमका आदि के क्षेत्र आते हैं। राजमहल साहेबगंज जिले का क्षेत्र है। तो संथाल इस क्षेत्र में आकर बस गए थे और अपने भरण पोषण के लिए जंगलों को काटकर कृषि योग्य भूमि बनाई और खेती करने लगे। लेकिन जमींदारों ने इन भूमियों पर स्वामित्व का दावा करके लगान लेने लगे और लगान के दर को भी कई गुना तक बढ़ा दिया, जिससे तंग आकर संथालों ने विद्रोह का रास्ता अपना लिया। दूसरा कारण यह था कि मालगुजारी नगद देने के कारण संथालों को महाजनों से ऋण लेना पड़ता था, जिस पर महाजन बहुत ही अधिक भारी भरकम ब्याज लेते थे और जो ऋण को नहीं चुका पाते थे उनके मवेशी, खेत खलिहान पर ये सूदखोर महाजन कब्जा कर लेते थे।
यहाँ पर यह कहा जा सकता है कि सूदखोर महाजनों द्वारा ऋण का जाल तैयार कर दिया गया था, जिसमें संथाल फंसते चले गए। संथालों को जमींदारों और महाजनों के खिलाफ पुलिस और न्यायालय से भी कोई मदद नहीं मिली थी। यही कारण था कि संथालों को विद्रोह करने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा। लेकिन तत्कालीन कारण की बात करें तो ब्रिटिश सरकार द्वारा भागलपुर से वर्धमान के बीच रेल लाइन बिछाने के काम में संथालों से बेगारी करवाना था। बेगारी का मतलब होता है किसी को बिना मजदूरी दिए जबरदस्ती काम करवाना। ब्रिटिश सरकार के भागलपुर वर्धमान रेल परियोजना के तहत रेल बिछाने के काम में संथालों को बड़ी संख्या में बेगार करने के लिए मजबूर किया गया और जिन लोगों ने ऐसा करने से इनकार कर दिया उन पर अत्याचार किया गया और उन्हें कोड़ों से पीटा गया। इन्हीं सब कारणों की वजह से संथालों ने विद्रोह कर दिया। अब विद्रोह के शुरुआत और प्रसार को देखते हैं। 30 जून 1855 को भोगनाडीह में 400 गांवों के करीब 6000 संथाल एकजुट हुए थे और एक सभा का आयोजन करके एक स्वर में हूल करने का निर्णय लिया, यानी कि विद्रोह करने का निर्णय लिया। यही कारण है कि इनकी याद में प्रत्येक वर्ष 30 जून को हूल दिवस मनाया जाता है। इस सभा में सिद्धू को राजा, कान्हू को मंत्री, चांद को प्रशासक और भैरव को सेनापति चुना गया। सिद्धू कान्हू ने घोषणा की, ठाकुर जी ने उन्हें निर्देश दिया है कि आज़ादी के लिए अब हथियार उठा लो। विद्रोह के दौरान सिद्धू ने करो या मरो और अंग्रेजों हमारी माटी छोड़ो का नारा दिया। जनजातीय विद्रोहों में संथालों का यह सबसे सशक्त विद्रोह था। सिद्धू कान्हू के नेतृत्व में करीब साठ हजार संथाल एकत्र हो गए। एक महीने में ही इस विद्रोह ने भयंकर रूप धारण कर लिया और भागलपुर से वर्धमान के विस्तृत क्षेत्र में फैल गया। बढ़ायत विद्रोही नेताओं का मुख्य केंद्र था, यहीं से वे सारे विद्रोह का संचालन करते थे। विद्रोहियों ने जमींदारों, महाजनों पर हमला करना शुरू कर दिया। उन्होंने महाजनों के मकानों को कचहरियों के उन दस्तावेजों के साथ जला दिए जो उनकी गुलामी के प्रतीक थे। पुलिस स्टेशन, रेलवे स्टेशन और डाक ढोने वाली गाड़ियों को जला दिया गया। लगभग उन सभी चीज़ों पर हमला किया गया जो दीकू यानी कि गैर आदिवासी और उपनिवेशवादी सत्ता के शोषण के माध्यम थे। लेकिन विद्रोह से निपटने के लिए ब्रिटिश सरकार ने सेना का सहारा लिया और मेजर बरो के नेतृत्व में सेना की कई टुकड़ियां भेजी, लेकिन विद्रोहियों ने इन्हें करारी मात दे दी। लेकिन दिसंबर 1855 में सिद्धू पकड़े गए और उन्हें फांसी दे दी गई। इसके बाद चांद और भैरव बढ़ैत में अंग्रेजों की गोली के शिकार हो गए। अंत में कान्हू फरवरी 1856 में पकड़े गए और भोगनाडीह में इन्हें फांसी दे दी गई।
ब्रिटिश सरकार ने भारी दमन के साथ विद्रोह को कुचल दिया। विद्रोह के दमन का मुख्य श्रेय कैप्टन अलेक्जेंडर को दिया गया। लेकिन भले ही विद्रोह का दमन कर दिया गया, पर इसके कई परिणाम निकल कर आए, जैसे कि भ्रष्ट कर्मचारियों, महाजनों और जमींदारों के मन में डर बैठ गया और कुछ दिनों के लिए ही सही, लेकिन वे शोषण करना छोड़ दिए। इसके साथ ही ब्रिटिश सरकार ने अपनी प्रशासनिक व्यवस्था में कई फेरबदल और सुधार किए, जैसे कि पहला है विद्रोह वाले इलाके को निषिद्ध क्षेत्र घोषित करना। इसमें यह था कि बाहरी लोगों का घुसपैठ रोकने के लिए सरकार ने विद्रोह वाले इलाके को निषिद्ध क्षेत्र यानी कि नॉन रेगुलेटिंग एरिया घोषित कर दिया। इस क्षेत्र के अंदर यूरोपीय मिशनरियों को छोड़कर दूसरों का प्रवेश निषिद्ध था। दूसरा है विभिन्न अधिनियम यानी कि एक्ट पारित करना। एलिस एडम्स की रिपोर्ट पर आधारित 1855 के एक्ट सैंतीस के अनुसार दामिने कोह का नाम बदलकर संथाल परगना कर दिया गया। अठारह सत्तावन के एक्ट 10 के तहत संथाल परगना की नई सीमाएं निर्धारित की गईं और दुमका, देवघर, गोड्डा और राजमहल ये चार उप जिले बनाए गए। 1860 में संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम पारित करके यहाँ की जमीन पर संथाल समेत अन्य स्थानीय लोगों के अधिकार को पुनः बहाल कर दिया गया और प्रशासन की ओर से उन्हें सुरक्षा भी प्रदान की गई। तीसरा है नया पुलिस कानून लागू करना। भागलपुर के कमिश्नर जॉर्ज यूल की सहायता से नया पुलिस कानून बनाया गया, जिसे यूल नियम अठारह सौ छप्पन कहा गया। इस नियम के तहत पारंपरिक ग्राम प्रधान व्यवस्था को लागू कर आम सहमति के आधार पर ग्राम प्रमुख को पुलिस की शक्तियां प्रदान की गईं। इस प्रकार नए नियमों के कारण शासक और स्थानीय लोगों में सीधा संपर्क स्थापित हुआ। विद्रोह के स्वरूप की बात करें तो यह एक सुसंगठित विद्रोह था। कार्ल मार्क्स ने इसे भारत की प्रथम जनक्रांति माना है। संथाल विद्रोह की खास बात यह रही कि महिलाओं ने भी सक्रिय भागीदारी निभाई, जिसमें फूलों और झानों का नाम उल्लेखनीय है। तो संथाल विद्रोह अंग्रेज शासकों के खिलाफ और ब्रिटिश शासन के आधार स्तंभ माने जाने वाले जमींदारों और महाजनों के खिलाफ एक व्यापक जनजातीय विद्रोह था। संथाल इन सब को समाप्त करके स्वाधीन और सुखी संथाल राज्य की स्थापना करना चाहते थे। हालांकि इसमें उन्हें सफलता नहीं मिली, लेकिन इससे इस विद्रोह का महत्व कम नहीं हो जाता है, बल्कि इस विद्रोह में अठारह सौ सत्तावन के देशव्यापी विद्रोह की आहट को सुना जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये था संथाल विद्रोह की विस्तृत जानकारी। आपको यह video कैसा लगा अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। साथ ही video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें, ताकि लेटेस्ट video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। video देखने के लिए धन्यवाद।